श्री गुरुतेक बादुर्जी महराज का 400 सालावा प्रकाश वर्ष है उनका बलिदान क्यों हुआ था इसलिए हुआ था कि यह भारत वर्ष की चलती आई हुई एकात्मता की प्रेम की अखंडता की प्रम पराये उसका आधार तो यही है कि हम सम्विधताओं को स्विकार करत है और उस समय देश में यह अत्याचार चल रहा था कि अपनी पूजा बदलो नहीं तो मरो तो कश्मीर से लोग गुरुजी के पास आए हाथ जोड़कर सुरक्षा के लिए विनन्ती की तेक बाद दूर जी चले गए दिल्ली बाद्शा के सामने और अपने धर्मशर्दा का परीचे देते हुए उनका बलिदान हुआ उन्होंने अपना सिर दे दिया परंतु भारत वर्ष में इस प्रकार की पूजा की स्वतंत्रता बनी रहेगी सबकी पूजा स्विकार होगी कोई एक दूसरी के पूजा पर जबरदस्ति नहीं कर सकता यह जो अपने भारत वर्ष के संस्कृति का सार है उसको उन्होंने दिया नहीं सिर दिया सार नहीं दिया इसलिए हिंद की चादर कहला है भारत वर्ष की स्वतंत्रता भारत वर्ष की एकात्मता अखंडता के लिए बलिदानों मिनी वीरों की सनातन काल से जो आकाश गंगा यहां चली आ रही है उस आकाश गंदा के वे सूर्य से थी